rattanindia enterprises के शेयर की करेंगे इस वीडियो में हम टेक्निकल एनालिसिस, लेकिन उससे पहले कुछ बातें हैं जो आपसे करने बहुत जरूरी हैं, तो आप मेरी बातों को थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिएगा, आपसे निवेदन है। हमारे घर वाले अक्सर हमसे ये कहते हैं कि शेयर बाजार एक जुआ है, इससे दूर रहो, पैसा इसमें डूब जाता है। तो उसके पीछे रीजंस भी हैं, और जिन कहानियों को हम लोगों ने सिर्फ वेब सीरीज में देखे हैं, पेपर्स में उनके रिपोर्ट्स पढ़े हैं, उन सब चीज़ों को हमारे घर वालों ने अपनी आंखों से देखा है। चाहे वो कहानी हो कोबरा जी की जो शेयर्स को तोड़ के मिट्टी के भाव पे ले आते थे, या फिर कहानी हो बिग बुल की जो कि फंडामेंटली वीक कंपनी को भी पंप करके इतना ऊपर ले जाते थे कि वो लोगों को लगता था आंखों का सितारा हो गया शेयर। वो भी इन्फ्लुएंसर थे और आज भी इन्फ्लुएंसर है जो कि यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे बैठे हुए हैं। कभी हमारे घर वाले उन इन्फ्लुएंसर को सुनते थे जिनकी रिपोर्ट्स आते थे पेपर में, और आज के डेट में इंटरनेट एक्सेस है हमारे पास, तो हम उन इन्फ्लुएंसर को सुन लेते हैं जो कि इजीली एक्सेसिबल है, यानी कि इंटरनेट के ऊपर जो भी मिल जाते हैं। स्पेकुलेशन पहले हम भी हमारे घर वाले करते थे जहाँ पे पैसे उन लोगों ने डुबाए, और आज भी हम वही स्पेकुलेशन कर रहे हैं, ये जानते हुए कि हमारे पास सारे रिसोर्सेज हैं जहाँ पे हम फंडामेंटल एनालिसिस कर ही सकते हैं और साथ में टेक्निकल्स भी कर सकते हैं। लेकिन ये सब किए बिना बिना हम लोग यही सोचते हैं कि फोकट में मिल जाए कि हम buy कर लें और profit बना लें। तो एक चीज़ हमेशा याद रखिए, फोकट में कोई चीज़ नहीं मिलता है, हर चीज़ की एक कीमत चुकानी पड़ती है हम लोगों को। तो किसी भी इन्फ्लुएंसर को सुन के किसी भी stock को buy करने की गलती मत कीजिए। हो सकता है जो इन्फ्लुएंसर आपको इन्फ्लुएंस कर रहा हो किसी stock को buy करने के लिए, वो किसी ऑपरेटर से पैसा लेके बैठा हो और आपको इन्फ्लुएंस कर रहा हो। देखिए, कहीं भी कुछ भी स्कैम होता है ना, तो रिटेलर्स का पैसा डूबता है, ना ही पैसा डूबता है प्रमोटर्स का, ना ही पैसा डूबता है ऑपरेटर्स का, ना ही पैसा डूबता है एच एन आई का, ना ही पैसा डूबता है एफ I I और डी I I का। हमेशा पैसा कटता है रिटेलर्स का। तो इस चीज़ को आप कभी नज़रअंदाज मत कीजिएगा। और घर वाले अगर ये कहते हैं ना कि शेयर बाजार जुआ है, तो उनकी इन बातों को सच मत होने दीजिएगा, वरना हम नए जनरेशन के लोग हैं। अगर हम लोग के मन में ये ख्याल आ गया कि शेयर बाजार जुआ है, तो हमारे आने वाले जनरेशन का किस्मत बिगड़ जाएगा। तो हम लोग को जरूरी है अवेयर रहने की। खैर, इस बात की बात हम बाद में करेंगे, पहले rattanindia enterprises की शेयर की हम टेक्निकल एनालिसिस और थोड़ा सा फंडामेंटल्स देख लेते हैं, क्योंकि ये वीडियो उसी चीज़ के लिए बन रहा है। तो अगर हम देखें तो पावर trading और कंसल्टिंग की कंपनी है जिसकी मार्केट कैप आठ हज़ार सात सौ चौंतीस करोड़, स्मॉल कैप है, और जो इसकी पीई रेशियो है वो काफ़ी ओवर वैल्यूड है एज कंपेयर टू सेक्टर की पीई। तो अगर आप फंडामेंटल पूरा देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट में मैं इसको टैग कर दूंगा, क्योंकि मैंने फंडामेंटल एनालिसिस पहले की हुई है। इस वीडियो में हम बस थोड़े से टेक्निकल्स को देख लेंगे कि कब buy करना चाहिए, कब sell कर देना चाहिए। तो अगर हम इसके टेक्निकल चार्ट में आए तो पहले मेजर रेसिस्टेंट जो इसका बन रहा है, जहाँ पे आपको buy करने की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है थोड़े से लॉन्ग टर्म के लिए, वो चालीस रुपये के करीब में बन रहा है। और जो मेजर रेसिस्टेंट अभी फिलहाल बना हुआ है वो अड़सठ रुपये के करीब में है। तो अड़सठ रुपये का अगर रेसिस्टेंट टूटता है ना भैया, तो हो सकता है कि आपको पंद्रह सोलह परसेंट का रिटर्न मिल जाए आने वाले टाइम में। और अगर ये गिरता है तो फिर ये बीस पच्चीस प्रतिशत से ज़्यादा गिरेगा, पचास रुपये के करीब में आ सकता है। तो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि अगर ये टूटता है, शेयर प्राइस इसके नीचे आते हैं, तो एवरेज करने की कोशिश मत कीजिएगा। अगर profit बन रहा है तो profit बुक कर लीजिएगा, और हमेशा स्टॉप लॉस भी लगा के रखिएगा, क्योंकि हर शेयर्स को आप अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए नहीं छोड़ सकते हैं। कुछ stocks ऐसे होते हैं जिनके फंडामेंटल वीक रहते हैं, सिर्फ मार्केट के सेंटीमेंट्स के दम पे वो stock चल पड़ते हैं, थोड़े से स्पाइक आ जाते हैं। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, स्टॉप लॉस लगा के रखिएगा, और buy करने की अपॉर्चुनिटी थोड़े से लॉन्ग टर्म के लिए अगर hold करने की अगर मन बना रहे हो तो चालीस पैंतालीस के करीब में जब आए तब आप इसको buy कर लीजिएगा शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड लेने के लिए। बाकी फंडामेंटली ये कंपनी उतनी भी स्टेबल है नहीं जितनी होनी चाहिए। stock market में अगर देखें तो पाँच हज़ार से ज़्यादा कंपनियां लिस्टेड है, लेकिन उनमें से अगर लॉन्ग टर्म के लिए hold करने की बात आ जाए तो मुश्किल से तीन सौ से चार सौ कंपनियां ही ऐसी है जिसमें आप लॉन्ग टर्म के लिए दाव लगा सकते हैं। और दाव हमेशा किसी भी सेक्टर के दिग्गज घोड़े पे लगाइए, क्योंकि वो स्टेबल है, ना कि स्ट्रगलिंग पे। क्योंकि स्ट्रगलिंग कंपनियां ऐसी होती हैं कि कभी भी वो डिलिस्ट हो जाती हैं, बंद हो जाती हैं। फंडामेंटली वीक कंपनी अक्सर बंद ही हो जाती हैं, कुछ टाइम में उसके stock में जो रहते हैं trading बंद हो जाते हैं, तो वहाँ पे रिटेलर्स जो इन्वेस्टर्स होते हैं sharemarket के अंदर, उनको परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। तो इन सब चीज़ों से बच के रहने की ज़रूरत है और स्कैम्स में और किसी भी इन्फ्लुएंसर की सिर्फ बातें सुन के investment करने से और ट्रेड करने से बचना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि एनुअल रिपोर्ट पढ़िए और तब जाके किसी भी डिसीजन को लीजिए। और पैरामीटर्स हमेशा लगा के रखिए किसी भी stock को अगर buy कर रहे हैं तो। अगर आपके पैरामीटर्स पे stock खरे नहीं उतर रहे हैं तो आप उसको buy मत कीजिए। किसी भी stock को अगर आप पैरामीटर्स पे उतार के अगर दस साल के लिए hold नहीं कर सकते हैं तो उसको buy मत कीजिए लॉन्ग टर्म के लिए। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल का मोटिव बस एक है कि कभी भी रिटेल इन्वेस्टर्स को किसी भी स्कैम्स में फंसने से बचाना, ना कि किसी भी स्कैम्स का हिस्सा बनने देना। बहुत सारे इन्फ्लुएंसर ऐसे मिल जाएंगे कि आपको टारगेट्स दे रहे होंगे कि आप इसको buy कर लो, ये इतना टारगेट है इसका, इस टारगेट को ये टच कर जाएगा, लेकिन होता नहीं है। अगर टारगेट्स मिलते हैं पचास के तो stock जाके तीस पैंतीस पे जाके वहाँ से बाउंस बैक नहीं मारता, बल्कि सीधा ड्रॉप बैक आ जाता है, नीचे की तरफ गिरने लगता है और वहाँ पे नुकसान हो जाता है रिटेलर्स का। तो इन सब चीज़ों से भी बच के रहने की जरूरत है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।